बूर्णिंग फ्रेंड्स तो ऐसा है आखरी चैप्टर अपन देखने वाले आज पार्टनेशिप एक्ट का जो डील करता है रीकंस्टिटूशन एंड डिजॉलुशन ओफ फिर्म से और एक LLP Act जो कि बहुत छोटा सा Act है यह दो चीजों के उपर हम चर्चा करेंगे in the next sessions और कल और परसों आपको छुट्टी रहेगी तो अपन कल और परसों कोई भी क्लास नहीं रखेंगे So, let's begin आगे बढ़ते हैं आखरी चैप्टर ये भी जल्दी हो जाएगा så, reconstitution का क्या मतलब है? reconstitution का मतलब होता है जब फिर्म को किसी भी प्रकार से बदला जा रहा है कोई आ रहा है कोई जा रहा है या इवन sub-partner बनाना this is also a reconstitution या फिर even अगर profit sharing ratio change हो जाता है that is also called as a reconstitution of the firm and what is dissolution? dissolution का मतलब है जब पूरी की पूरी firm खतम हो जाती है so हम एक एक करके इनको देखेंगे reconstitution में क्या क्या आ सकता है incoming and outgoing partner किसी का admission, किसी का retirement किसी का expulsion, किसी की death या even किसी का insolvent होना ये भी reconstitution का ही जरिया है so reconstitution ये सब कारणों के कारण हो सकता है अब एक एक करके सबकों में बता देता हूँ introduction, introduction का क्या मतलब है introduction का मतलब है जब एक नया partner आ रहा है जैसा कि अभी तक मैंने आपको बता है introduction तब तक नहीं हो सकता जब तक के 100% of the partners agree न करें so introduction के लिए 100% unanimous consent लगती है means हर partner का बोलना जरूरी होता है कि हम इसको introduce करने को तयार है नहीं तो आप नहीं add कर सकते किसी अन्य विक्ति को क्योंकि ये भरोसी के उपर dependent contract है और इसलिए जब तक के सब लोग हा नहीं बोलते तब तक आप किसी विक्ति को जोड नहीं सकते इसके अलावा यहाँ पे liability कैसी क्या रहती है so यहाँ पे he is liable for the acts of the firm only after his admission क्योंकि हम बोल रहे हैं admission हो रहा है और इसलिए जब वो liable कब होगा जब वो admit हुआ था उसके यहाँ पे अब iliana की liability कब से आईगी जाहिर से बात है जब उसको जोड़ा गया था उसके बाद ही उसको हम liable ठहरा सकते हैं उसके पहले के लिए वैसे liable नहीं होती पर फिर भी हम novation कर सकते हैं novation का क्या मतलब है novation का मतलब है अगर iliana को हम बोलते हैं कि भाई देख हम लोग तो इतने समय से बिजनस कर रहे हैं एक अपनी party है जिससे अपन regular खरीदी विक्री करते हैं खरीदते रहते हैं उससे अपन वाल अब यहाँ पे उसकी liability तुझे लेना पड़ेगा वो agree कर रही है कि भले ही past debts होंगे बट वो पुरानी liability भी लेने को तैयार है यहाँ के भी liability of that particular party वो लेने को तैयार है हम लोग तैयार है और third party तैयार है जो supplier है वो तैयार है तो यहाँ पे novation किया जा सकता है and that partner, the incoming partner can be held liable even for the past debts by a tripartite agreement तीनों के बीचे एक agreement होना चाहे this is called as novation जब हम नया contract करके एक व्यक्ति को जिम्मेदा ठहरा रहे है for even the past debts so यह भी हो सकता है अब इसके अलावा यहाँ क्या public notice की आवशक्ता होती है तो answer is no public notice के यहाँ पे कोई concept नहीं है public notice के लिए एक simple सा point ध्यान रखो public notice सिर्फ तब लगता है जब आपको liability से मुक्त होना है अगर आपको liability लेना है तब कोई notice की ज़रुरत नहीं होती public notice का मतलब क्या है means लोगों को जानकारी देना कि भई हम इस firm से अब अलग हो चुके है अब अगर आप इस firm से कोई transaction करोगे तो I will not be responsible तो यह responsibility से जब मुक्त होना है liability से जब मुक्त होना है तब यह बताना अनिवार यह होता है लेकिन यहां तो liability ली जा रही है और इसलिए यहां public notice की कोई आवशक्ता नहीं होती the next point is retirement of a partner retirement कैसे हो सकता है so जैसे मैंने बता है admission हो सकता है with the consent of all the other partners retirement भी है तो भी आप कर सकेंगे retirement अगर deed में लिखा है तो जैसे कई बार हम deed में लिख देते हैं कि भई मैं retire होना चाहूंगा तो मिरको एक महने पहले बताना पड़ेगा मैंने बता दिया एक महने बाद retire हो जाऊंगा so यह कई बार लिखा होता है कि एक notice period देंगे हम और उसके बाद retirement हो जाएगा so retirement तीन प्रकार से हो सकता है पहली चीज़ विद दी कंसेंट ओफ आल दी अधर partners यह simple सा point है दूसरी चीज़ अगर deed में कोई provision लिखा था तो उस हिसाब से किया जा सकता है retirement तीसरी चीज़ अगर partnership at will है so by giving notice मैं retire हो सकता हूँ मैंने notice दे दिया सब partners को कि I want to retire from this firm from the coming 14th 14th of the next month so ऐसे case में जैसे ही मैंने notice दे दिया उसमें तारीक लिख दिया हूँ so उस तारीक से retirement हो जाएगा again अब यहाँ पे अगर मैंने कोई तारीक नहीं लिखा तो फिर जैसे ही सबको notice मिल जाएगा बैसे ही retirement हो जाएगा ठीक है so retirement तीन प्रकार से admission सिर्फ एक प्रकार से with the consent of all the other partners retirement can be with the consent of all the other partners or in accordance with the terms of the agreement that is the partnership deed or if the partnership is at will then by giving notice to all the other partners और अगर notice में कोई तारीक दिखी है तो उस दिन से retirement हो जाता है और अगर कोई तारीक नहीं लिखी है तो retirement takes place immediately on receipt of notice by every other partner अब retirement के बाद कब तक के liability रहेगी जाहिर सी बात है retirement यहाँ पे हो गया तो यहाँ पे हम लोग KDS थे और यहाँ पे समझो केटरीना जो है यह retire हो जाती है और हम लोग दो जनब business कर रहे है innovation हो सकता है केटरीना बोल रही है कि यार मैं दो इतने साल आपके लिए काम की मुझे अभी भी आप liability हरा रहे हो एक काम करो कम से कम यह जो अजय की liability है इससे मुझे मुझे मुक्त कर दो भली यह past debt है पर इसके लिए मुझे मुक्त कर दो सो अगर हम लोग agree करते हैं हम दोनो existing partners और retiring partner और third party सो यहां के past debt से उसको release किया जा सकता है by a tripartate agreement यहां पे भी एक tripartate agreement करके यहां हम मुक्त कर रहे हैं ठीक है पिछले वाले case में introduction में हम उसको accept कर रहे है कि तुम liable रहोगे यहां पे हम accept कर रहे हैं तुम liable नहीं रहोगे तो यह भी किया जा सकता है क्या यहां पे liability retirement के बाद भी continue हो सकती है of course मैंने जैसा कि बताया यहां पे up to the date of public notice अगर retire हो गए तो ठीक है लेकिन public notice देना तो अनिवारिया है अगर public notice नहीं दोगे तो जो liability है that will continue क्योंकि जनता को तो बताना पड़ेगा ना जनता को कैसे पता लगेगा कि यह अलग हो चुकी है so Katrina या हम लोग कोई भी दे सकता है public notice it can be either the retiring partner or the continuing partners कोई भी वेक्त retirement का notice देदेगा कि Katrina अब हम से अलग हो चुकी है so this is called as the public notice expulsion the next point that is one of the most important points in your exam आपको यह आने के बहुत जादा chances है आपको यह ध्यान रखना है expulsion of partners expulsion कैसे expel किया जा सकता है sir हमने तो पड़ा था every partner has a right not to be expelled yes वो सही था लेकिन आप expel कर सकते हैं अगर अगर शिर्फ अगर कुछ conditions पूरी होती है पहली condition आपने deed में लिखा है कि हम expel कर सकते हैं under the stated circumstances आपने उसमें लिखा है कौन-कौन से कारण में कौन-कौन से cases में हम expel कर सकते हैं जैसे कि हम केटरीना को बोलते हैं कि भई तू हमारी कार मत ले जाया कर हमारी कार सिर्फ फर्म के लिए यूज होना चाहिए लेकिन वो हर बार हमारी कार लेके जाती है और गुमती फिरती है लॉंग ड्राइब पे जाती है सल्लू के साथ सो ऐसे cases में एक बार हो गया दो बार हो गया रोज-रोज की बात हो गई तो हम अब उसको निकाल सकते हैं अगर हमने ऐसा deed में लिखा था तो कि in case of persistent breach of authority या फिर अगर कोई personal property करके use करेगा firm की property हो तो ऐसे cases में आप निकाल सकेंगे अगर आपने ऐसा कुछ point लिखा है तो आप उस case में निकाल सकते हैं that also in good faith good faith का मतलब है आप उसको धोका देने के लिए उससे बदला लेने के लिए नहीं निकाल रहे हैं उसको आप actual में उसने गलत काम किया है इसलिए उसको निकाल रहे हैं तो पहली चीज़ ध्यान रखना है ये तीनों points आपको पहली चीज़ partnership deed contains the provision provision है उसमें कि expulsion किया जा सकता है under the stated circumstances उसमें कुछ कारण भी बताया गए इन कारणों में से expulsion किया जा सकता है दूसरा power is exercised in good faith good faith का मतलब है वोई बदला लेने के लिए नहीं है बट आप सही में उसको निकाल रहे हैं क्योंकि उसने घलत किया है again by the majority of the partners ध्यान रखो it is not required that unanimous consent मिले यहाँ पे by the majority भी यह निकाला जा सकता है so by the majority and the expelled partner को एक opportunity देना पड़ेगा of being heard और इसको एक charges बताना पड़ेगा भई तुझे क्यों निकाल रहे हैं आप ऐसा नहीं कर सकते कि directly निकाल दिया जैसे कोई बाते कर रहा है तो मैं सीधा सीधा इसा नहीं बूल सकता चलो बाहर जाओ जैसे समझो दो जन बात कर रहे है कौन कौन तो देविका और शृष्टी बात कर रहे है अब दोनों जन बात कर रहे थे मैंने सीधा सीधा देविका को ड़ाट दिया चलो बाहर जाओ class के अब उसको मेरे को बताना तो पड़ेगा क्यों मैं भगा रहा हूं उसको और सिर्फ बताने से नहीं होता मैं बोलूँगा क्यों बात कर रहे थे यहने मैं एक opportunity of being hurt दूँगा फिर वो बताएगी वो अपने सफाई में पेश करेगी यह नहीं सर मैं पात नहीं कर रहे थी यह शृस्टी कर रहे थी यह मेरे को जबरदस्ती question पूछ रही मैं तो ध्यान से सुन रही हूँ यह क्या है इसको ही हम बोलते opportunity of being hurt show cause why you should not be expelled क्यों तुम्हें क्लास से न निकाला जाए सो वैसे यहाँ पर हमको केटरीना को एक option देना पड़ेगा वो अगर चाहती है कि भई नहीं मेरे पास कारण है तो वो कारण बताने का उसको एक right है show cause so show cause why you should not be expelled या फिर इसको हम बोलते है opportunity of being hurt उसको अपनी सफाई में कुछ चीज़ पेश करने का मौका मिलना चाहिए फिर वो अपनी सफाई नहीं कि मैं दिन में तीन बार नहाती हूँ तो सफाई नहीं ये सफाई नहीं तो सफाई है ने वो बताएगी कि मैंने कुछ गलत नहीं किया हूँ मैं जो गाड़ी लेके जाती थी इसलिए क्योंकि सलमान को डॉक्टर के हां ले जाना पड़ता था अब हमको लगता है हाँ यार ये कारण तो सही है डॉक्टर के हां जाना है और वो अच्छा काम कर रही है तो क्यों हम अपन उसको निकालें हैं तो ऐसे केसेस में फिर हम उसको नहीं निकालेंगे ठीक हैं तो एकस्वर्शन किया जा सकता है बट तीनों कंडिशन पूरी होना चाहे देर मस्वी प्रोविजन इन दी डीड डीड में लिखा होना चाहिए that under the stated circumstances expel किया जा सकता है good faith and majority के द्वारा होना चाहिए and the notice of charges should be given and also the opportunity to answer the charges बाकी liabilities बिलकुल सही में जैसे हमने retirement में पड़ा retirement के case में जैसे liability होती ही from up to the date of expulsion यहां भी वैसे ही होगा up to the date of expulsion liability रहेगी इसके अलावा जब तक के public notice नहीं देते तब तक के liability continue होगी further innovation हो सकता है innovation के द्वारा हम उसको बोल सकते हैं वो बोल रही है कि क्या शर्मा जी मुझे निकालतो रहे हो तो कम से कम पुराने जो जिम्मेदारियां अससे मुक्त कर दो तो फिर हम बोल सकते हैं ठीक है हम तिरको जो past debts है इससे मुक्त कर देंगे लेकिन इसके लिए भी agreement होना चाहिए जिसमें third party का भी होना अनिवारिया है tripartite agreement existing partners that is continuing partners the expelled partner and the third parties इनके साथ agreement होना चाहिए अगर आप ऐसे 10 लोगों की liability से मुक्त करना चाहते है तो 10 लोगों के साथ agreement होगा आपका ऐसा अलग अलग ठीक है जैसे हम अगर अगर अजय की liability से निकाल दिया उसको भगा दिये चल निकल अब वो एकदम दुखी है उसको बड़ा बूरा लगा उसके मन में बदले की भावना है एकदम घायल शेरनी है वो अब वो क्या करेगे वो जान बुझ के हमारे साथ गलत करना चाह सकती है और इसी लिए ऐसे cases में हम लोग public notice देते हैं कि भई अब उसके साथ आप transaction करोगे न हम जिम्मेदार नहीं रहेंगे तो यह हम लोग देते हैं याप ठीक है और उसके बाद उसका new जनम हो जाता है नया जनम हो जाता है जैसी उसको discharge होशित कर देता है court तो उसका नया जनम हो जाता है तो जैसे ही एक वेक्ति insolvent होता है या उसकी death हो जाती है so insolvency या death के case में उस वेक्ति की liability कब तक थी जब तक वो था हमारे साथ तब तक यहाँ public notice की भी कोई आवशकता नहीं होती क्योंकि यहाँ पे तो वो वैसे ही death हो चुकी है तो वैसे ही मुक्त हो चुका है यहाँ पे कोई innovation नहीं हो सकता because जो वेक्ति चला गया वो contract करने वापस नहीं आएगा और वैसे insolvent वेक्ति भी अपने business से related contract नहीं कर सकता और इसलिए novation is not possible in such cases so novation नहीं किया जा सकता further यहाँ पे dissolution अगर हो जाता है समझो firm dissolve हो जाती है then public notice will be required but this public notice will not relate to the insolvency or death it will relate to the dissolution of the firm तो वो लोग बोलेंगे हमारी firm dissolve हो चुकी है हम लोग अलग हो चुके हैं और अब हमसे कोई भी individual level पर transaction आप कर सकते हैं but as a firm हम लोग साथ में काम नहीं करते so यह dissolution का एक public notice देना पड़ता है यह जो public notice दिया जाता है dissolution का यह इसलिए तरह क्योंकि dissolve हुई है अगर dissolve नहीं होगी firm तो फिर insolvency और death में नहीं लगेगा public notice so क्या firm dissolve होगी है जरूरी है answer is yes अगर आपने रोका नहीं है तो firm automatically gets dissolved in case of insolvency or death of any of the partners कोई एक व्यक्ति की में death हो जाती है तो यह insolvency हो जाती है तो firm अपने आप automatically dissolve हो जाती है unless otherwise stated in the agreement अगर आपने deed में इसके विफरीत लिखा था कि नहीं death या insolvency में dissolution नहीं होगा तो फिर नहीं होगा लेकिन अगर कुछ नहीं लिखा था तो death या insolvency में dissolution हो जाएगा फिर transfer of interest transfer of interest का मतलब है simple sub-partner बनाना sub-partner so sub-partner बनाना इसमें भी मैंने आपको बता चुका हूँ already कि ये भी किया जा सकता है only with the consent of all the other partners जब तक कि हर एक वेक्ति हा नहीं बोलता तब तक कि आप किसी वेक्ति को अपना interest transfer नहीं कर सकते अपना share transfer नहीं कर सकते including sub-partner बनाना अब अगर sub-partner बनाया गया है agree किया था मैंने बोला था कि मैं अपना जो अधिकार है उसमें से मैं कुछ हिस्सा इलियाना को देना चाहता हूँ तो इलियाना becomes the sub-partner ये अगर हमने किया है तो सवाल ये है कि किया ये sub-partner को पूरे अधिकार मिल जाएंगे against the partnership firm the answer is no she will get new rights against the partnership firm during the continuous of partnership जब तक के partnership चल रही है उसको सिर्फ पैसा लेने का अधिकार है जितना मैंने agree किया हूँ उतना चुपचाप उसको रखना पड़ेगा ठीक है जैसे मैंने बोला था मिरको मिल रहा है 50% share ये दोनों को 25-25 और मुझे मिल रहा है 50% मैंने बोला था मैं 50% का इसको समझो 50% share दूँगा 50% का 50% यानि अल्टिमेटली 25% share में इसको दूँगा जो ऐसे cases में उसको सिर्फ चुपचाप 25% जो भी हमने share बताया जो भी हमने profit बताया उसका 25% उसको मांगने का अधिकार रहेगा इसके अलाबा उसको कोई अधिकार नहीं प्राप्त होते हैं ना ही वो interfere कर सकती in the conduct of the business ना ही वो as a partner कुछ अधिकार मांग सकती है ना ही वो accounts देख सकती है कोई भी उसको अधिकार नहीं मिलता ना interfere कर सकती ना books देख सकती ना accounts देख सकती ठीक है she is not entitled बट अगर dissolution होगा तो dissolution में उसको कुछ additional rights प्राप्त हो जाते हैं तो additional rights में क्या होगा उसको profit तो मिले गई जो मैंने profit बोला था वो profit तो share होगा ही साथ में उसको assets भी मिलेंगे assets at the time of dissolution and winding up जब firm बंद होती है तो assets बाटे जाते हैं अब assets में भी उसको sharing मिल जाएगी तो ये एक खास बात होती है और इसके अलावा उसको अब accounts देखने का अधिकार प्राप्त हो जाता है accounts देखने का books नहीं accounts देखने का क्यूंकि उसको पता होना चाहिए न कितने assets भी रहे है so assets जो भी गए है तो assets में कितना profit आया है क्या आया है ये सब चीज़ें देखने का उसको अधिकार होना चाहिए again accounts देखने का मतलब है जो खाते होते हैं वो देख सकती है वो लेजर वगरे देख सकती है books नहीं देख सकती एक एक entry नहीं देख सकती journal नहीं देख सकती वो registers नहीं देख सकती वो invoices नहीं देख सकती vouchers नहीं देख सकती वो सिर्फ accounts देख सकती है खाते देख सकती है then rights and liabilities of an outgoing partner rights and liabilities of an outgoing partner में हर एक partner को कुछ अधिकार होते हैं और कुछ जिम्मेदारियां होती है, even अगर वो जा रहा है तो भी, पहला अधिकार है उसका right to carry on the competing business, he has a right to carry on the competing business unless हमने उसको रोका हो, अगर कोई व्यक्ति जा रहा है, समझो caterina हमारी firm छोड़के जा रही है, उसने बोले बहुत अच्छा लगा आपके firm में काम करके, लेकिन अब मैं सूच रही हो कि अब मैं अलग हो जाती हूँ, so ऐसे cases में she has a right, retire हो सकती है वो, as per deed या जैसा भी हमने agree किया था, retire होने के बाद, वो चाहती है कि वो खुद का business carry on करे, same business, तो क्या वो कर सकती है, of course, she can do it, वो फिर से अगर पान क एक दुकान लगाना चाहे तो वो लगा सकती है, ultimately लेकिन वो क्या नहीं कर सकेगी, वो हमारा नाम यूज नहीं कर पाएगी, हमारा जो नाम है KDS Pan Palace, वो Pan Palace का नाम अब वो यूज नहीं कर सकती, क्योंकि वो अलग हो चुक्ती है, वो लोगों को ये नहीं बताएगी, अरे मै यह नहीं बोल सकते हो, रे सल्लू इधर आओ न, वहां कहां आजाते हो, तो यह नहीं किया जा सकता, ठीक है, तो यह उसको अधिकार नहीं है, तो she has a right to carry on the competing business, but she may not use the firm name, she may not represent herself to be carrying out the business on behalf of the firm and she may not solicit the existing customers or the persons who were already dealing with the firm, so यह नहीं कर सकती है, however, अगर हम इसको agree करें, तो वो य सब चीज़ें कर सकती है, again, right to share subsequent profit in certain cases, जैसा कि आप जानते हैं, जब एक विक्ती retire होता है, तो उसको उसका share देना पड़ता है, जैसे केटरीना है, दिपिका है, शर्मा जी है, समझो केटरीना का यहाँ पे 10 लाक रुपया लगा हुआ था, profit वगरे पकड़के, दिपिका क समझो 10 लाक था, और मेरा समझो 10 लाक का था, अब यह जो पैसा है, क्या हमारे पास यहाँ cash में 10 लाक रुपय पड़े होंगे क्या, तो नहीं, यह तो हमारा कहीं ना कहीं business में लगा है, कहीं shop है, कहीं furniture है, कहीं car है, कहीं stock है, तो ऐसे करकर के बहुत सारी जगे हमारा पैसा फसा हुआ है, अब हम यहाँ पे तुरंत ऐसा तो नहीं कर सकते कि assets वगरे बेच के हम इसको Katrina को पैसा दे दो, या फिर घर से लाके दे दो, अगर घर पे होगा तो ठीक है, लेकिन नहीं हुआ तो, तो हम कई बार ऐसा होता है, कि हम तुरंत उसको पैसा नहीं दे पा रहे है So, ऐसे cases में, the outgoing partner has a right, कि जब तक books settle नहीं होते, तब तक उसको अधिकार है, कि उसको profit share किया जाए, अगर agree किया है तो, और अगर कुछ agree नहीं किया है, then also she has a right to claim the interest at the rate of 6% per annum, अगर कोई और rate agree किया है, तो ऐसा होगा, तो आप लिख सकते हैं कि profit मिलेगा, या आप लिख सक प्राफिट नहीं मिलेगा, interest नहीं मिलेगा, 6% का interest दिया जाएगा, जो as per law है, so अगर आपने जादा बुला है, तो जादा मिलेगा, लेकिन अगर कुछ नहीं बुला है, तो भी 6% का तो उसको अधिकार कानून देता है, जब तक उसके books settle नहीं होते, so उसको तब तक हम या भी जास पड़ा, retirement के case में, उसके liability रहेगी, up to the date of retirement, and up to the date of public notice, so retirement हो गया, उसके बावजूद वो liable हो सकती है, अगर public notice न दिया जाए तुम, हाँ, of course, एक point बताना था, sleeping partner अगर retire होता है, तो ऐसे cases में public notice is not required, because sleeping partner is not known as a partner to the other persons, जो बाहर वाले लोग है, उनको पता नहीं ह partner है, and hence, the notices, public notice is not required in case of a sleeping partner, dissolution of a firm, now what is the dissolution of a firm, so dissolution of firm and dissolution of partnership both are separate things, जब हम बोलते हैं, dissolution of partnership, so partnership dissolve हो रही है, that means, इनके बीच का जो रिष्टा है, यह बदल रहा है, so, दिपिका, केटरीना और मेरे बीच का जो relation है, अगर वो किसी भी प्रकार से change जोता है, जैसे किसी के retirement से, कि किसी के आने से, admission से, introduction से, या किसी प्रकार से, insolvency, death, या किसी भी प्रकार से, अगर रिष्टा बदल रहा है, लेकिन firm खतम नहीं हो रही है, then it is called as dissolution of partnership, और अगर पूरी firm खतम हो रही है, सब के बीच का जब रिष्टा खतम हो रहा है, that is called as dissolution of firm, so dissolution of firm and dissolution of partnership both are separate concepts, आपक पो ध्यान रखना पड़ेगा, dissolution of firm में business continue हो रहा है, dissolution of partnership में business continue हो रहा है, dissolution of firm में वाइंडिंग अप हो जाता है, हूरा बंद किया जाता है business, बढ़ dissolution of partnership में business चालू है, dissolution of firm, यह code भी order कर सकती है, बढ़ partnership dissolve करना generally court order नहीं करती dissolution of firm में compulsorily पूरा partnership dissolve हो जाएगी लेकिन dissolution of partnership में जरूरी नहीं पूरी firm dissolve हो dissolution of firm में पूरा close of business होगा तो final book भी close हो जाएगी और dissolution of partnership में books close नहीं होती है सिर्फ adjustment किया जाता है जो जा रहा है उसका पैसा अलग निकाल के उसको दे दिया जाता है या जो आ रहा है उससे पैसा मंगाया जाता है modes of dissolution of a firm कैसे कैसे एक firm dissolve हो सकती है पूरी की पूरी firm खतम हो सकती है निस्तनाबूत हो सकती है, फना हो सकती है, तो क्या-क्या प्रकार से form को हम बंद कर सकते हैं, पहली बात तो ये, कि जब agreement किया था हमने, कि हम partnership करेंगे, तो partnership form हुई थी by an agreement, वैसे ही अगर हम उसको dissolve करना चाते हैं, खतम करना चाते हैं, तो हम कैसे खतम कर सकते हैं, हम cancel कर सकते हैं, खतम कर सकते हैं, बायन agreement, तो agreement के द्वारा उत्पन हो हुआ था, agreement के द्वारा आप उसको निस्तनाबूत कर सकते हैं, आप उसको बंद कर सकते हैं, खतम कर सकते हैं, compulsory dissolution, ध्यान रखो compulsory dissolution में आप किसी भी प्रकार से बचा नहीं सकते यहाँ पर वो dissolution होना ही है जैसे कि अगर सब के सब partners insolvent हो गए तो आप बचा नहीं सकोगे firm को क्योंकि सब भी insolvent हो गए तो firm कहां बची या सब की death हो गई firm कहां बची खतम हो गई या एक को चोड़के सब की death हो गई या एक को चोड़के सब insolvent हो गए मैं बचा हूँ बाकी के सब partners insolvent हो गए तो मैं तो अकेला बचा फिर firm कहां रगे तो यहाँ पर compulsory dissolution हो गया आपने अगर partnership deed में लिखा भी होगा कि insolvent dissolve नहीं होगी death में dissolve नहीं होगी तो भी यहाँ dissolve होगी ही क्योंकि यहाँ एक अकेला ही बचा है तो अकेला है तो partnership नहीं बची तो यहाँ पर firm dissolve होगी ही compulsory वैसे ही अगर हमारे firm का business जो है वो illegal हो जाता है जैसे कि for example समझो हम लोग बेचते हैं फटाके अब फटाके sale करते हैं लेकिन सरकार ने फटाके पर ban लगा दिया बोला कि कोई भी फटाके की दुकान नहीं चलेगी कोई भी फटाके नहीं फोड सकता या हम समझो पान के दुकान चलाते हैं और पान के ठेलों पर खैनी, गुठखा, जर्दा यह सब तंबाखू, खर्रा यह सब चीजों पर ban लगा दिया गया अब यह ban लगा दिया तो हमको बंद कर नहीं है फिर, यहां पर the firm will automatically get dissolved because the business of the firm has become illegal unlocked, so यहां पर भी firm का dissolve होना अनिवारिया है इसके बाद भी dissolution है, लेकिन यह dissolution है on happening of certain contingencies इन cases में ध्यान रखो अगर आप रोक सके तो रोक लो यहने आप यहां रोक सकते हैं अगर आपने इसके विपरीत agree किया है तो आप रोक सकते हैं इस particular firm को बंद होने से, so यह कौन सा है तो यहां लिखा है, यह subject to contract between the partners अगर आपने agree किया है तीन साल बाद expire हो गया बंद हो जाएगी partnership लेकिन अगर आप चाहते हैं कि नहीं हमको firm continue रखना है then you can do so, ठीक है बट अगर कुछ नहीं बुला तो that will automatically dissolve the firm उसी प्रकार से अगर आपने कोई एक particular adventure के लिए लिया था एक pull बनाने को लिया था pull बन गया partnership firm खतम हो गई death of a partner death में भी खतम हो जाती है वैसे ही insolvency of the partner में भी अपने आप firm खतम हो जाती है बट हाँ अगर आप चाहो तो इन चारो cases में आप इसके विपरी तैगरी कर सकते हैं कि हम अगर चाहे तो इसको आगे भी continue परेंगे फिर dissolution by notice अगर partnership at will है तो ऐसे cases में it can be dissolved even by giving the notice of the intention of intention to dissolve the firm. So intention बताने के लिए आपको letter लिखके भेजना पड़ता है कि मैं firm को dissolve करना चाहता हूं उसमें आप अगर date mention करते हैं तो उस date से यह dissolve हो जाएगी if you do not mention any date तो ऐसे cases में it will get dissolved from the date when the notice is received by all the other partners फिर dissolution by court कभी कभी court अधिकार रखता है court order pass करता है कि firm को dissolve कर दिया जाए. कब-कब किया जा सकता है? जब partners को मिल के dissolve करना possible नहीं है क्योंकि उनके बीच भी दिक्कते आ रही है और वो dissolve नहीं कर पा रहे हैं तो ऐसे cases में हम court approach कर सकते हैं court को अप्रोच करके court को हम बोल सकते हैं कि साब बंद कर दो हमारी firm को और court वहाँ पर order pass करेगा तो firm विल बी डिजॉल्ट सो यहां पर कौन-कौन से cases ऐसे होते हैं जब एक partner insane हो गया insanity अब insane हो गया यान्ने वो consent नहीं दे सकता he is not competent to contract है हमारी partnership चल रही थी at will थी लेकिन वो विचारा insane हो गया insane हो गया तो उसको तो हमको उसको कुछ समझता ही नहीं है उसको हम notice भी भेजेंगे तो कुछ नहीं समझेगा तो ऐसे cases में हम court जाएंगे कौन court जा सकता है आइदर दी existing partners या फिर जो insane हो गया जो पागल हो गया उसका जो next friend रहेगा या representative रहेंगे वो लोग जाएंगे तो जैसे केटरीना insane हो गई तो उसका जो next friend है जैसे सल्लू सल्लू जाएगा और बोलेगा court में कि साब ये बंद कर दो firm को या फिर हम लोग जा सकते हैं सल्लू क आके भी firm को dissolve करवा सकते हैं by courts order उसी प्रकार से permanent incapacity हो गई समझो ऐसी कोई बीमारी हो गई incurable, illness हो गई जैसे कि paralysis हो गया तो paralysis हो गए के case में क्या होगा यहाँ पे अब हम लोग dissolve नहीं कर पा रहे हैं या फिर coma में चला गया जैसे समझो मेरा accident हो गया मैं कोबा में पढ़ा तो ऐसे cases में भी code जाके इसको खतम किया जा सकता है उसी प्रकार से guilty conduct जब कोई वेक्ति guilty काम करते हुए पकड़ा जाता है जो हमारे business को affect कर सकता है पर example हम लोग अच्छे से business करते थे महसता हम लोग अपने partnership में पान होगरे बेशते थे चूना लगाते थे लोगों को तो ब इनका किसे भी जीवित या मृत वेक्ति की वाक्तिक्ता से संबंद हो तो इसे के बलेक सैयोग कहा जाएगा so example है कि हमको पता लगा कि केटरीना यहां से drugs का business कर रही है अब यह possible ही नहीं है कि हम उसके साथ business करें और हम उसके साथ पूरे इरिश्टनाते तोड़ना चाहते है but वो मना कर रही है so ऐसे cases में हम कैसे dissolve करेंगे हम court चले जाएंगे और court को बोलेंगे firm dissolve कर दो so यहां पर firm dissolve करने का अधिकार court रखता है so guilty conduct persistent breach of agreement persistent breach of agreement persistent का मतलब होता है बार बार breach of agreement जो वोला था उसके विपरित काम कर रहा है जो agree किया था उसके opposite काम कर रहा है जैसे हमने agree कि अधिया था कि firm की जो property that will be used exclusively for the purpose of the business of the firm यानि कार है तो वो सिर्फ business के लिए use होना चाहिए लेकिन केटरिना बार बार कार लेके चले जाती है रोज देखते हम कार की जरुरत है हमको शादियों इवन पार्टियों के order पूरे करने जाना था लेकिन हमारे पास कार ही नहीं है सो हमको जमते ही नहीं हम लोग cycle पे जा रहे है मैं और दिपिका तो ये बरौबर नहीं लग रहा हम लोग को काम नहीं हो पा रहे हमारी बार बार कार लेके चले आती है persistent breach of authority हो रहा है हमने उसको दो चार बर समझाया लेकिन हम firm बंद भी नहीं कर पा रहे क्योंकि हमने firm को will पे नहीं रखा है हमने उसमें लिखा था कि सब लोग मिलके agree करेंगे और फिर बंद हो सकती है अब वो बंद भी नहीं करने दे रहे हैं सो हम यहां court चले जाएंगे और court को बोलेंगे साब बंद करके तो हमारी firm हमको इसके साथ business करना अब possible नहीं है क्योंकि she is doing persistent breach of authority जो नह इसे cases में another person किसी भी वेक्ति को मैं अगर transfer कर देता हूं तो ऐसी cases में भी court जाके बंद किया जा सकता है automatically यहां बंद नहीं होता तो अगर मैं interest transfer करता हूं यह whole interest बता है बट even अगर मैं partial interest transfer करता हूं और बाकी लोग मना कर रहे हैं so they can move to the court और वो बंद करवा सकते हैं इस firm को उसी प्रकार अगर loss में चल रहा है business कई बार होता है business loss में है और इसलिए हम लोग इसको carry on नहीं करना चाह रहे हैं पर किसी एक वेक्ति का उससे emotional attachment होता है वो बोलता है कि नहीं नहीं हम यह business बंद नहीं करेंगे अब क्योंकि वो emotionally attached है तो उसके कारण loss हो रहा है और हम business बंद भी नहीं कर पा रहे हैं तो ऐसे cases में हम court जा सकते हैं और court को बोल सकते हैं साथ बंद कराके दो हमारा business तो यहाँ पर फिर वो firm को order pass करेगा कि firm dissolve हो जाए उस दिन से फिर वो firm dissolve हो जाएगी और आखरी point है just and equitable clause जब just and equitable लगता है जब नयाय के प्रती अगर court सोचे तो उसको लगता है कि इस firm को dissolve कर देना ही बहतर है जैसे कि monopoly create हो रही है ऐसे cases में court will pass the order to dissolve the firm even if no application is made by any other partner या किसी भी वेक्ती ने apply नहीं किया है तो भी court can dissolve it under just and equitable clause consequences of dissolution क्या dissolution हो जाएगा तो अपने आप firm पूरी की पूरी खतम हो जाएगी वैसे legally तो firm खतम हो जाती समझों यहाँ पे dissolution हुआ so dissolution के बाद firm तो खतम हो गई पर क्या अपने आप पूरे assets big गए समझो केटरिना के death हो गई क्या अपने आप हमारे assets big जाते हैं क्या अपने आप पूरी liabilities pay off हो जाएगी so नहीं firm तो यहाँ dissolve हो गई लेकिन अभी भी इसको हमको wind up करना पड़ेगा so wind up करने का क्या मतलब है wind up करने का मतलब है हमको इस business को समेटना पड़ेगा wind up wind up यहने बोर्या बिस्तर बांदना और बंद करना तो सब चीज़ खतम करना पड़ेगा पूरे assets बेचेंगे liabilities pay off की जाएगी so ultimately dissolution के बाद भी कुछ काम करना बचाए और एक notice भी देना पड़ता है public notice so public notice दिया जाएगा and winding up किया जाएगा so अगर हमने notice दे भी दिया dissolution हो गया notice भी दे दिया तो भी वैसे तो liabilities खतम हो जाती है हम लोग अलग हो चुके पर कुछ चीज़ों के लिए rights and liabilities अभी भी carry on होती है कौन-कौन सी चीज़ों के लिए so अगर आप ध्यान से देखें तो notice देने के बावजूद अभी business बंद तो होने का है so ये business बंद करना पड़ेगा इसके लिए सब लोग जिम्मेदार है सब लोग मिलके ये बंद कर सकते है जैसे मैं हूँ, दिपिका है हम लोग सब लोग मिलके ये काम करेंगे कि assets बेचना है, liability pay off करना है अगर ये ना बोला जाए तो कोई भी फिर बोलेगा मैं क्यों करूँ इसलिए liability continue होती है कि पूरे assets बेचना है और liability pay off करना है ये आपके जिम्मेदारी है इसके अलावाद दूसरी जिम्मेदारी होती है जो transactions हमने begin किये थे transactions begin but unfinished अभी तक पूरे नहीं हुए थे हमने किसी की शादी एवं party के order लिये थे हमने सल्लू भाई की शादी और party का order लिये थे कि उसके शादी में हम लोग पान का ठेला लगाएंगे अब यहाँ पे इसके बाद order आया कुछ दिन पाद पता लगा केटरीना घचक गई उसकी date हो गई अब यहाँ पे सल्लू की शादी का order तो लिया है यह तो पूरा करना पड़ेगा सो ट्रांजेक्शन बिगन हो चुका है बट फिनिश नहीं हुआ है सो जब यह फिनिश होने का है तो हमारी जिम्मेदारी है सब की मिल के कि हम इसको फिनिश करें तो ऐसी चीज़ों के लिए भी liability रहते है अल्टिमेटली दो चीज़ों के लिए liability होते है even after dissolution, even after notice पहली चीज, to wind up the affairs of the firm दूसरी चीज, to conclude the transactions which begun but were unfinished at the time of dissolution सो उनको पूरा करना, खतम करना सो यह दो liabilities और rights भी जैसे बेच के पैसे आएंगे उस पर भी सबका अधिकार है सो यहां पर rights as well as liabilities both continue ठीक है, शादियों पार्टियों के order पूरे कि यह उसका profit आएगा यह भी share होगा, ठीक है तो भाई यह, rights and liabilities of partners on dissolution सो पहला है, right to have the business wound up पहला अधिकार है कि business बंद किया जाए यह अधिकार है, सो business बंद करना और जो भी profit होगा, उसको distribute करना among themselves continuing authority for the purpose of winding up जैसा कि मैंने बताया है, दो चीज़ों के लिए authority अभी भी continue होती है, wind up and to complete the transactions which begun but were unfinished at the time of dissolution personal profit earn नहीं करना है after dissolution भी, dissolution हो गया मैंने अपनी कार किराय से दे दिया firm की कार थी, किराय से दे दिया और किराया खा लिया, अब ये चीज़ पता लगती है बाकी partners को, तो they can recover the किराया amount ठीक है, तो वो मेरको बोल सकते हैं, शर्मा जी आपने गलत किया, पैसा पूरी firm का है भले ही firm dissolve हो गई, बट firm की asset use करके कमाया है, तो ये पैसा हमारा सबका है, आपको सब में बाटना पड़ेगा, फिर right to have the premium return on dissolution, premium का मतलब है goodwill goodwill return करने का जिम्मेदारी होती है, ये क्या है, पहले ध्यान से देखो सो क्या होता है, कभी-कभी हम लोग किसी को जोड़ते हैं, तो उसको बोलते हैं, देख बहन तिरको हम जोड तो रहे हैं, बट तिरको यहाँ आने के लिए पैसा लाना पड़ेगा, क्योंकि हम लोग तो इतने टाइम से business कर रहे थे, अब तू जुड रही है हमारे साथ, सो ऐसे फुकट में थोड़ी तिरको जोड़ेंगे, तिरको गुड विल लाना पड़ेगा, देख हमारे business की बहुत अच्छी गुड विल है, सो तू यहाँ जॉइन हो रही है, कम से कम 10 साल तो अपन चलाएंगे फिर्म, और 10 साल के हिसाब से समझो, अपनी 5 लाग की गुड विल लग रही है, तो 5 लाग अपन ने मंगा लिये उससे, उसको वोला 5 लाग रुपे लेके आना, यह कितने साल के लिए, पॉर 10 येर्ज, 10 साल के लिए उससे हमने गुड विल मंगाया, जैसा मैंने आपको पहले भी बता चुका हूँ, गुड विल के एक कीमत होती है, गुड विल का एक वक्त होता है, तो एक वक्त तक के उसकी बेनिफिट आपको मिलते हैं, तो यहाँ पे हमने एगरी किया, कि मार्च लाग जो है, यह 10 साल तक के उसको बेनिफिट ऐसे ही मिलते जाएगा, मिलिस हर साल उसको, हर साल उसको, हाँ, बेनिफिट मिला, उस बिचारी ने तो हमारे या, 5 लाख रुपे लगाये थे, लेकिन फर्म डिजॉल हो गई, तो उसको 3 लाख रुपे जो बचे हुए है, यह वापस कर देंगे हम, क्योंकि प्रीमचर डिजॉलुशन हो गया, 5 साल के लिए उसने 5 लाख लाई थी, 3 साल बाद ही डिजॉल हो गई, ऐसे केस में 3 साल का तो उसको बेरिफिट मिल गया, बट बाकी के जो पैसे है, वो पैसे उसको हम रिटर्न कर देंगे, और उस केस में आपको पूरा पैसा उसका वापस करना पड़ेगा, जो भी प्रपोर्शनेट अमाउंट रहेगा, यह कब किया जाता है, जब एगरी किया होगा तब इच, यह ध्यान रखो, यह प्रीमियम रिटर्न नहीं किया जाएगा, तब ही उसको प्रीमियम मांगने का अधिकार है, राइट सुवर पार्टनेशिप कॉंट्रेक्ट इस रिसिंडेट फॉर फ्रॉड और मिसरी प्रेजेंटेशन, अगर फ्रॉड या मिसरी प्रेजेंटेशन हुआ है, तो क्या होगा, राइट, यहाँ पे भी किसकी बात हो रही, जिसको हमने जॉइन करवा लिया, जूट बोलके, हमने समझो, फ्रॉड करके इलियाना को जॉइन करा लिया हमारे साथ, अब उसको बोला कि जुढ़ जा हमारे साथ अपना बहुत अच्छा गल्ला है, पांच हजार रुपए हर दिन का अपन बेच लेते हैं, पांच हजार का सेल हो जाता है रोज का, अब वो जॉइन हो जाती है, उसने पैसा पैसा भी लगा दी मस्त, और जॉइन होने के बाद उसको पता लगा, 500,000 रुपे maximum निकलता है दुकान से अब उसके साथ धोका हो गया उसको अधिकार है पहली चीज जो भी खर्चा किया है उसने for the business of the firm उसके लिए she will be ranked as a creditor और उसको lean मिलेगा जो भी firm के assets से उसके उपर lean मिलेगा and again she is ranked as a creditor वो creditor मान ली जाएगी for the amount और जो capital लाया था ये capital उसको वापस मिला पहले of course बाहर वालों को पहले पैसा मिलेगा फिर इसको पैसा मिलेगा बाद में बचेगा तो बाकी के partners को मिलेगा so जब fraud करके किसी को जोड़ा जाता है तो उसको भी ध्यान में रखा जाएगा पर ultimate rule is third party का नुक्सान नहीं होने दिया जाएगा third party इसको पहले उनका पैसा मिले और इसके बाद फिर जिसको गलत बोलके जूड़ बोलके जोड़ा था उसको पैसा मिलेगा फिर बाकी के बचेवे partners को पैसा मिलेगा अगर बचता है तो यह जब fraud के द्वारा या misrepresentation के द्वारा आपने किसी को join करवा लिया तब यह rule लगता है वैसे right to restrain the use of firm's name और firm's property अगर firm की property या firm का नाम किसी ने खरीदा है तो वो use कर सकता है बट बाकी के partners use नहीं कर सकते हैं तो right to restrain यह रोकना हम रोक सकते हैं कि देखो firm dissolve हो गई अब कोई भी firm का नाम use नहीं करेगा firm की properties use नहीं करेगा लेकिन हाँ किसी ने खरीदा है goodwill समझ से cases में I can use the name and I can even use the property of the firm liabilities of partners on dissolution dissolution के बाद क्या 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 liability है continuing liability until public notice जब तक के public notice नहीं देते तब तक हर एक partner जिम्मेदार है इसके अलवा public notice देने के बाद भी जिम्मेदार हो जाता है for two things, एक transactions that were begun but unfinished at the time of dissolution and to wind up the affairs of the firm, so यह दो चीजों के लिए उसके जिम्मेदारी आगे भी continue होती है फिर mode of settlement of accounts after dissolution, accounts कैसे settle किये जाते हैं जब dissolution हो जाता है तो, अब simple सा point है, जब dissolution होता है तो of course assets होगरे बेचेंगे, liabilities pay off करेंगे समझो हमारा balance sheet है, balance sheet में capital लगाया हुआ है, केटरिना का, दिपिका का, शर्मा जी का, तीनों का capital लगाया हुआ है समझो, दो लाख, एक लाख, और एक लाख का हमने capital लगाया है इसके अलावा हमको और पैसे की ज़रुरत थी तो advances लगाया हुए है तीनों ने advances लगाया है, समझो, दो लाख, चार लाख, पांच लाख इसके अलावा बाकी बाहर वाले जो creditors रहेंगे, वो रहेंगे और हमारा profit sharing ratio है समझो, equal, equal ratio हमने रखा है सबका one third, one third, one third, अब क्या होता है, यहां के पूरे assets वगरे बेचे जाएंगे assets बेचने के बाद जो पैसा आएगा, यह पैसा हम पहले use करेंगे to pay off the creditors, creditors को pay off करेंगे, सबसे पहली चीज़, creditors की liability खतम करेंगे, इसके बाद जो पैसा बचता है, समझो, हमारे पास अब पैसा बचा है, सिर्फ advances pay करने का capital लाइक बचा ही नहीं, पैसा बहुत कम बचा है, समझो, हमारे पास एक लाग दस हजार रुपे बचे, सो यह एक लाग उप में, two is to four is to five, यहां पे जो पैसा use किया जाएगा, तो यहां पे बीस अजार इसको मिलेगा, फिर चालिस अजार इसको मिलेगा, और पचास अजार इसको मिलेगा, ठीक है, और बाकी दूप जाएगा, बाकी loss हो जाएगा समझो पैसा जादा बचा हमको और जादा पैसा बचा हमने पूरे ये advances pay off कर दिये उसके बाद और हमारे पास बचा है समझो समझो दोलाक रुपे और बचे after paying the advances हमाई पास और दोलाक रुपे बचे हैं सो ये दोलाक रुपे अब हमको pay करना है तो ये किस ratio में होंगे अब बटेगा capital तो capital के ratio में 2 is to 1 is to 1 सो इसको मिल जाएगा 1 लाक रुपे और हम दोनों को मिल जाएगा 50-50,000 का पैसा ठीक है अब समझो इससे भी जादा बचा पैसा समझो ये भी पैसा बचा है वो कैसे फिर share किया जाएगा क्योंकि अब बट रहा है profit तो that will be shared in profit sharing ratio equal यानि simple rule ऐसा ध्यान रखो जो चीज बाट रहे है उस ratio में बटेगी अगर आप advance वापस कर रहे हैं तो advance के ratio में जाना चाहिए capital वापस कर रहे हैं capital के ratio में जाना चाहिए और अगर आप profits वापस कर रहे हैं तो profit के ratio में जाना चाहिए और अगर losses हैं घर से पैसा लाना पड़ रहा है तो that will be contributed in their profit sharing ratio only ठीक है तो वो उस ratio में लाया जाएगा तो ऐसा है तो यह दिया है यहां पर हाँ और goodwill का क्या होगा goodwill भी asset है वो भी जोड़ी जाएगी उसको भी बेचा जाएगा either along with the other property of the firm या फिर separately भी goodwill बेची जा सकती है फिर losses वगर है तो वो पहले capital capital में से pay किये जाएगे आखिर में बचेगा जो तो उसको आप घर से लेके आएगे assets जो है बेचे जाएगे पहले third party को payment मिलेगा इसके बाद advances वापस होंगे इन्दी advance sharing ratio third party फिर advance in the advance sharing ratio फिर capital in the capital ratio and finally profit among the partners in the profit sharing ratio अगर कोई वेक्ति insolvent हो जाता है और उसका नुकसान है तो वो नुकसान सबको bear करना पडता है इन्दी ratio of capital garner versus मुरे का rule है आप अगले साल accounts में इसको पढ़ेंगे payment of firm's debt and separate debts सब अलग अलग भी debts है और firm के भी debt है समझो firm का भी debt है और केटरीना के खुद के उपर भी debt है केटरीना insolvent हो गई firm dissolve हो गई अब firm dissolve हो गई केटरीना भी insolvent हो गई तो सबको पैसा मिलेगा, केटरीना के individual creditors को भी मिलेगा और firm के भी creditors को मिलेगा अब firm के assets भीकेंगे तो क्या पहले केटरीना को पैसा दे सकते हैं क्या उसके debtors या उनके creditors को pay करने के लिए तो नहीं जब firm के assets भीकेंगे तो पहले firm के creditors pay off होंगे firm की liabilities खतम करेंगे उसके assets बिकेंगे तो पहले उसकी liability खतम करेंगे उसके assets बेचके पहले firm में पैसा नहीं लाएंगे पहले उसकी जो liabilities है उसके जो creditors है उनको pay off करेंगे then अगर बचता है तो firm में लाएगा इसके अलावा अगर firm के assets बिक रहे firm की liability pay off करेंगे और अगर बचता है तो फिर वो personal liability use की जा सकती है so ultimate rule is firm के asset बेच के पहले firm की liability pay करेंगे अगर बचेगा तो personal liability वैसे ही personal assets बेच के पहले personal liability pay करेंगे अगर बचते हैं assets तो फिर firm की liability तो इस प्रकार से rule लगेगा so जहां के asset वहाँ पे पहले use करेंगे उसके बाद बचेंगे तो दूसरी जगे use किये जाएंगे this is the basic rule public notice already मैंने बता दिया public notice कब कब देना पड़ता है आपको जब एक minor major होता है तब देना पड़ता है उसको 6 मेने के अंदर उसको बताना पड़ता है वो partnership में partner बनना चारा है या नहीं बनना चारा है उसके अलावा retirement of partner में बताना पड़ता है expulsion of partner में बताना पड़ता है and dissolution of form में बताना पड़ता है कैसे बताया जाता है दो प्रकार से बता सकते हो आप या तो notice publish कर दो इन दी official gazette, official gazette is a publication by the government गौर्मेंट के पब्लिकेशन में आप पब्लिश कर दो कि हम अलग हो चुके हैं, अब हमारी कोई एक दूसरे से बिजनस की कोई भी रिलेशन्शिप नहीं बची है। अगर फर्म रिजिस्टर है तो आपको रिजिस्टर को भी बताना पड़ता है कि हमारी फर्म डिजॉल हो चुकी है। नोटिस दे देगा तब तक के वो जिम्मेदार है as a minor only याने वो पर्सनली जिम्मेदार नहीं है जितने असेट्स उसके रखे हैं फर्म के पास उतने हद तक उससे recovery की जा सकती है। अगर वो पार्टनर बनना चाहता है या वो नोटिस देता ही नहीं तो मान लिया जाएगा वो पार्टनर बन गया। और उसका जो ratio रहेगा that will be same जो उसके minority में उसको दिया जाता था। उसी प्रकार से retirement of a partner, retirement में अगर वो public notice नहीं देता है तो he will be held liable जब तक के public notice नहीं होता, he is also bound by the acts of the firm and firm is also bound by the acts of the retiring partner। बिल्कुल सेम प्रकार से expulsion में होगा, public notice नहीं दिया तो जो partner को expel किया गया वो bind कर सकता है firm को और firm भी bind कर सकती है expel partner को, means यहाँ पे सब मिले जुले ही है, यह मान दिया जाएगा, सब लोग मिल की अभी भी काम कर रहे हैं माना जाएगा, Dissolution of firm में आप अगर registered है तो register को भी inform करोगे और साथ में जो paper है paper में भी publish कर दोगे, publish कर दिया तो liability वहाँ पे खतम हो जाती है, अगर नहीं किया तो liability continue होगी जब तक आप notice नहीं देते, अगर आपने notice दे दिया तो भी liability रहती है दो चीज़ों के लिए, दो चीजों के resolution and दूसरा to wind up the affairs of the firm, so ये दो चीजों के लिए liability रहती है even after the date of public notice, ठीक है तो ध्यान रखना है आपको, यहाँ पर आपका partnership act भी conclude होता है, इसके बाद next class में हम companies act की बाद चालू करेंगे, उसके बाद फिर हम LLP के बारे में चर्चा करेंगे, तो अभी कल और परसो आपकी चुट्टी है, यहाँ तक आपके कोई doubts होंगे तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, कोई doubts नहीं होंगे तो आज की class को अपन याँ conclude करेंगे, ठीक है, चलो, thank you